Hi guys welcome to Be Banker स्वागत है आपका आज की क्लास में, आज की वीडियो में। मैं हूं प्रीति मैम और आज मैं लेकर के आ गई हूं आपके लिए एक और नई जबरदस्त वाली क्लास। क्या होने वाली है भाई आज की क्लास? आज रोजाना प्रयोग होने वाले वाक्यों के बारे में पढ़ेंगे, यानी कि डेली लाइफ सेंटेंसेस के बारे में पढ़ेंगे। बेसिकली आज अंग्रेजी बोलने में जो दिक्कतें आती हैं प्रैक्टिस की, वो वाली आज सॉल्व होगी। तो चलिए शुरू कर लेते हैं आज की क्लास। उसके पहले अगर चैनल पर नए हैं, पहली बार इस क्लास को देख रहे हैं, जल्दी से कर लीजिए चैनल को सब्सक्राइब। सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकन जरूर दबा लीजिएगा ताकि जब भी हमारी कोई नई क्लास आए आपको पक्के तौर पर पता चल जाए। ऐसे आपकी नॉलेज के लिए मैं बता दूं, क्लासेस हर रोज आती है, तो डेफिनेटली आप रोज आएं और रोज क्लासेस को देखा करें। आप कर सकते हैं हमारे क्लासेस को शेयर अपनी सारी सोशल मीडिया हैंडल्स पर, ताकि सबको इन क्लासेस से भला हो, सबका भला हो भाई, सबको पता चले और सारे लोग सीख पाएं। इसके अलावा आप जुड़ सकते हैं हमारे साथ सीधे सीधे हमारे टेलीग्राम पर। टेलीग्राम की लिंक आपके स्क्रीन पर है, टेलीग्राम का नंबर आपके स्क्रीन पर है। आप इन दोनों के ही जरिए हमारे साथ जुड़ सकते हैं टेलीग्राम पर। तो डेफिनेटली जुड़ जाइए हमारी फ्री कोर्सेज की एक्सेस पाने के लिए, हमारी पेड कोर्सेज के बारे में जानने के लिए, हमारी बुक्स ई बुक्स के बारे में जानने के लिए, इसके अलावा डेली अपडेट्स के लिए भी। तो चलिए शुरू कर लेते हैं आज की क्लास। सबसे पहला जो वाक्य है वो है, उसे अंदर ले आओ। उसे अंदर ले आओ, ब्रिंग हिम इन। उसे अंदर ले आओ, ब्रिंग हिम इन। हमारे साथ आओ, हमारे साथ आओ, कम विथ अस। हमारे साथ आओ या हमारे साथ आ जाओ, कम विथ अस। मुझे काम करने दो, लेट मी वर्क। मुझे काम करने दो, लेट मी वर्क। मैं अभी वहां आता हूं, मैं अभी वहां आता हूं। कितना रिलेटेबल वाक्य है, हम लोग रोजमर्रा की लाइफ में कभी ना कभी इस वाक्य का इस्तेमाल जरूर करते हैं। मैं अभी वहां आता हूं, I will be right there, I will be right there. तुमने अच्छा किया, यू डिड वेल। तुमने अच्छा किया, यू डिड वेल। आपको शांत रहना होगा, you need to calm down. आपको शांत रहना होगा, you need to calm down. ज्यादा दूर मत जाओ, डोंट गो टू फार। तो टू फार मतलब ज्यादा दूर, फार मतलब फार शब्द का इस्तेमाल दूरी को डिनोट करने के लिए किया जाता है। फार मतलब दूर, है ना। और टू जब भी हम लोग इस्तेमाल कर लेते हैं मतलब उस पर हम लोग जोर डाल रहे हैं। डोंट गो टू फार, ज्यादा दूर मत जाओ, डोंट गो टू फार। ये किसने तोड़ा, हु ब्रोक इट। ये किसने तोड़ा, हु ब्रोक इट। अपना काम ठीक से करो, डू योर वर्क प्रॉपरली। अपना काम ठीक से करो, डू योर वर्क प्रॉपरली। मैं सुबह से पढ़ रहा हूं, मैं सुबह से पढ़ रहा हूं, I have been studying since morning. मैं सुबह से पढ़ रहा हूं, I have been studying since morning.
मुझसे दूर रहो। जब गुस्सा होते हैं हम लोग किसी से तो क्या बोलते हैं कि दूर रहो, मुझसे दूर रहो, यानी कि स्टे अवे फ्रॉम मी, मुझसे दूर रहो, स्टे अवे फ्रॉम मी। मैं बर्बाद हो गया, I am devastated. Devastated एक शब्द है जो डिनोट करता है मतलब किसी you know बर्बाद हो जाना या बहुत बुरा होना किसी के साथ, उसको डिनोट करता है ये शब्द, ठीक है। तो जब भी आप इस शब्द का इस्तेमाल करें, जब चयन करें शब्द का, तो थोड़ा सोच समझ के करिएगा। काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग शब्द है जो दिखाता है बेसिकली मतलब बर्बाद हो जाना, चीजें खराब हो जाना, बिल्कुल ही बेकार हो जाना, इस चीज को डिनोट करता है, ठीक है। तो जब भी आप इस्तेमाल करें थोड़ा सोच समझ के इस्तेमाल करेंगे। मैं बर्बाद हो गया, I am devastated. वो बहुत घमंडी है, ही इज वेरी एरोगेंट। वो बहुत घमंडी है, ही इज वेरी एरोगेंट। अब यहाँ पर हमने ही का इस्तेमाल किया है जो कि मेल मेंबर्स के लिए इस्तेमाल होता है, ये हम सबको पता है। अगर हमें किसी लड़की के बारे में, किसी बंदी के बारे में बात करनी होती तो हम लोग क्या बोलते हैं, हम लोग बोलते हैं शी इज वेरी एरोगेंट। और एरोगेंट जो है वो शब्द है बेसिकली जो चिड़चिड़ा सा होता है ना, मतलब मतलब बिल्कुल ही चिड़ चिड़चिड़ा सा इंसान जो किसी के भी बात पे चिढ़ जाए तुरंत से और थोड़ा अपने में ही रिजर्व रहे, किसी से ढंग से बात ना करे, इस तरीके का बेसिकली। तो घमंडी आप इसको कह सकते हैं, जो मतलब बात बात ना करता हो, सो वो बहुत घमंडी है, he is very very arrogant या शी इज वेरी एरोगेंट। तो या फिर अगर मान के चलिए आप सीधे सीधे नाम लेकर के किसी से बोलना चाहते हैं, ठीक है, जैसे रानी इज वेरी एरोगेंट, है ना, तो आप ऐसे बोल सकते हैं Rani is very arrogant, Raju is very arrogant. इस तरीके से आप नाम लेकर के भी बस यहाँ पर स्विच करके उसको इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। बढ़ते हैं आगे। तुम कब पहुंचे, व्हेन डिड यू अराइव। तुम कब पहुंचे, व्हेन डिड यू अराइव। मैंने उसे पांच सौ रुपए दिए, मैंने उसे पांच सौ रुपए दिए। I gave him five hundred rupees, I gave him five hundred rupees. बढ़ते हैं आगे। तुम्हें एक बार में समझ नहीं आता, क्या बोल रहे हैं, तुम्हें एक बार में समझ नहीं आता या आपको एक बार में समझ नहीं आता। Don't you understand at once, don't you understand at once. मतलब होता है ना कई बार किसी को आ, मतलब समझाए जा रहे हैं, समझाए जा रहे हैं, समझ में ही नहीं आ रहा, तो क्या बोलते हैं चिढ़ के हम लोग कि तुमको एक बार में समझ में नहीं आता, ठीक है, तो don't you understand at once. मैं बैंक में काम करता हूँ, I work in a bank. मैं बैंक में काम करता हूँ, I work in a bank. Bank के जगह पर आप जिस भी जगह पर काम करते हो वहां का नाम लिख करके आप बोल सकते हैं, ठीक है। क्या बोल सकते हैं कि मैं बैंक पे काम करता हूँ, मैं किसी ऑफिस में काम करता हूँ, मैं दुकान में काम करता हूँ, तो आप उसके हिसाब से इसको स्विच करके अपने हिसाब से बोल सकते हैं। चलिए बढ़ते हैं आगे। मैं समय पर आ जाऊंगा, I will come on time. मैं समय पर आ जाऊंगा, I will come on time.
मुझे एक कप कॉफी देना। Give me a cup of coffee. मुझे एक कप कॉफी देना। Give me a cup of coffee. बढ़ते हैं आगे। तुम बेकार में परेशान होते हो। You are unnecessarily upset. Unnecessarily एक ऐसा शब्द है जो इस्तेमाल होता है डिनोट करने के लिए कि बेकार में, मतलब जिसकी रिक्वायर्ड रिक्वायरमेंट नहीं है जिस चीज की, है ना, उसको डिनोट करने के लिए इस्तेमाल होता है कि तुम बेकार में परेशान होते हो। You are unnecessarily upset. अपना ख्याल रखना। Take care of yourself. अपना ख्याल रखना। Take care of yourself. मैं आपको जानता हूं। I know you. मैं आपको जानता हूं। I know you. आप मुझे कैसे जानते हैं? How do you know me. आप मुझे कैसे जानते हैं? How do you know me. मैं जल्दी निकल जाऊंगा। I will leave soon. मैं जल्दी निकल जाऊंगा। I will leave soon. मुझे नींद नहीं आ रही है। I am not feeling sleepy. मुझे नींद नहीं आ रही है। I am not feeling sleepy. मुझे बहुत नींद आ रही है। I am feeling very sleepy. मुझे बहुत नींद आ रही है। I am feeling very sleepy. सच्चाई हमेशा कड़वी लगती है। The truth always seems bitter. सच्चाई हमेशा कड़वी लगती है। कड़वी या कड़वा जो शब्द है उसके लिए अंग्रेजी में शब्द है बिटर, ठीक है, B I double T E R. जैसे कि आ, करेला जानते हैं, करेला कैसा होता है? कड़वा होता है, तो उसको कहते हैं बिटर गॉड, है ना। गॉड बेसिकली उस उस प्रजाति की शब्दी का सब्जी का नाम है, और क्योंकि वो कड़वा होता है तो उसको बिटर गॉड कहते हैं, ठीक है। तो कड़वे के लिए हमारे पास अंग्रेजी में क्या शब्द है? बिटर शब्द है हमारे पास। तो सच्चाई क्योंकि कड़वी होती है, the truth is always bitter या truth always seems bitter. Truth मतलब सच्चाई, the truth always seems bitter. मैं थोड़ी देर में आता हूं। I will come in a while. मैं थोड़ी देर में आता हूं। I will come in a while. अपनी औकात में रहो। Stay within your limits. अपनी औकात में रहो। Stay within your limits. मेहनत करते रहा करो। Keep working hard. मेहनत करते रहा करो। Keep working hard. मुझे जवाब चाहिए। I need an answer. मुझे जवाब चाहिए। I need an answer. मुझे तुमसे बात नहीं करनी या मुझे आपसे बात नहीं करनी। I do not want to talk to you या I don't want to talk to you. Do not को या आप चाहे तो डोंट के रूप में इस्तेमाल करें या do not के रूप में इस्तेमाल करें, आपकी इच्छा है। I do not want to talk to you या I don't want to talk to you. मुझे तुमसे बात नहीं करनी। I do not want to talk to you. जो बोलना है बोलो। Say whatever you want to say.
जो बोलना है बोलो। Say whatever you want to say. मुझे घबराहट हो रही है। I am getting nervous. मुझे घबराहट हो रही है। I am getting nervous. ये तो होना ही था। This had to happen. ये तो होना ही था। This had to happen. जुबान मेरे पास भी है। I also have my words, है ना। आप इसको ना, क्योंकि हम लोग बोलचाल का, बोलचाल की प्रैक्टिस कर रहे हैं ना, अंग्रेजी बोलचाल की प्रैक्टिस कर रहे हैं, तो आप सीधे सीधे अगर वर्ड टू वर्ड ट्रांसलेट करने की कोशिश करेंगे, अनुवाद करने की कोशिश करेंगे, तो आपका जो वाक्य बन पड़ेगा अंग्रेजी में वो बोलने में आप कंफर्टेबल नहीं होंगे। तो रैदर हम लोग क्या करते हैं, हम लोग उसका जो एसेंस होता है बेसिकली, उसका जो बेसिकली मैसेज होता है उसको हम लोग कन्वे करते हैं। जैसे जुबान मेरे पास भी है, I also have my words. ये देखिए वर्ड टू वर्ड ट्रांसलेटेड नहीं है, लेकिन कन्वे सेम मीनिंग कर रहा है कि भाई मैं भी बोल सकता हूँ, मेरे पास भी जुबान है, है ना। I also have my words. कान खोल कर सुन लो, लिसन केयरफुली। अब कान खोल कर सुनना, इसका मतलब क्या होता है? ध्यान से सुनना। यहाँ पे भी हम लोग एसेंस की बात कर रहे हैं, ठीक है। अब कान खोल कर सुनने का मतलब ये थोड़ी है कि आप बोलेंगे open your ears and listen, no you can't say this. मतलब हम लोग अब बोल, आप इसको वर्ड टू वर्ड अगर अनुवाद करेंगे तो जो वाक्य बन पड़ेगा वो थोड़ा अटपटा सा बन पड़ेगा। इसी वजह से कई बार एसेंस का इस्तेमाल किया जाता है, मतलब सेम कन्वे हो जाता है, बस जो वर्ड्स है वो डिफरेंट हो जाते हैं। जैसे कान खोलकर सुन लो, इसका एक्चुअल में मतलब क्या है कि बोला जा रहा है कोई बात आपको बताई जा रही है, ध्यान से सुनो। So listen carefully, listen carefully. तुम इसी लायक हो, you deserve it. तुम इसी लायक हो, you deserve it. तुम यहां से चलते बनो, you walk away from here. तुम यहां से चलते बनो, you walk away from here. मुझसे गलती हो गई, I made a mistake. मुझसे गलती हो गई, I made a mistake. उसे घर छोड़ दो, ड्रॉप हिम होम। उसे घर छोड़ दो, ड्रॉप हिम होम। तो यहां पर ड्रॉप हिम होम है, ठीक है। हिम है तो मतलब साफ है कि आप किसी मेल मेंबर की बात कर रहे हैं। वाक्य सेम रहता और आप किसी लड़की के लिए या किसी महिला के लिए बात कर रहे होते तो हिम के जगह पे हर लग जाता, drop her home. Hindi same रह जाती, उसे घर छोड़ दो, ड्रॉप हर होम फीमेल के लिए, ड्रॉप हिम होम मेल के लिए। साफ है बात? चलिए बढ़ते हैं आगे। आप होश में तो हैं? Are you in your senses? आप होश में तो हैं? Are you in your senses? उसका मजाक मत उड़ाओ, don't make fun of him. उसका मजाक मत उड़ाओ, don't make fun of him.
इन सब में मुझे मत घसीटो। अब घसीटना जो शब्द होता है उसके लिए अंग्रेजी में शब्द है हमारे पास drag, D R A G, drag, ठीक है। घसीटना मतलब ड्रैग। तो इन सब में मुझे मत घसीटो। Do not drag me into all this, do not drag me into all this या don't drag me into all this, दोनों ही आप इस्तेमाल कर सकते हैं, आपको जो याद रहे वो आप इस्तेमाल करें। मेरी दवाई कहाँ है? Where is my medicine? मेरी दवाई कहाँ है? Where is my medicine? मैं अभी व्यस्त हूँ, I am busy right now. मैं अभी व्यस्त हूँ, I am busy right now. वो बहुत चालाक है, he is very clever. Clever के लिए, मतलब चालाक के लिए हमारे पास अंग्रे-, अंग्रेजी में शब्द है क्लेवर, है ना। वो बहुत चालाक है, ही इज वेरी क्लेवर। साफ सुथरा रहा करो, स्टे क्लीन। साफ सुथरा रहा करो, स्टे क्लीन। मुंह धो लो, वॉश योर फेस। मुंह धो लो, वॉश योर फेस। मैं अभी तैयार नहीं हूं, I am not ready yet. Yet शब्द का इस्तेमाल ही हुआ है ये बताने के लिए कि अभी तैयार नहीं है, एज ऑफ नाउ तैयार नहीं है, राइट नाउ तैयार नहीं है। तो I am not ready yet, मैं अभी तैयार नहीं हूं, I am not ready yet. क्या मैं अंदर आ सकता हूं? मे आई कम इन। क्या मैं अंदर आ सकता हूं? मे आई कम इन। तुम कर सकते हो, यू कैन डू इट। तुम ये कर सकते हो या तुम कर सकते हो, यू कैन डू इट। क्या मैं गलत था? वाज आई रॉन्ग। क्या मैं गलत था? वाज आई रॉन्ग। उसकी तरफ मत देखो, do not look at him या डोंट लुक एट हिम। उसकी तरफ मत देखो, do not look at him या डोंट लुक एट हिम। नंगे पैर मत चलो, डू नॉट वॉक बेयरफुट या डोंट वॉक बेयरफुट। बेयरफुट मतलब क्या होता है? जब पैर में जब कुछ नहीं पहना तो वो बेयरफुट हो गया है ना। नंगे पैर मत चलो, डू नॉट वॉक बेयरफुट। हवा में आज ठंडक है, the air is cold today. हवा में आज ठंडक है, the air is cold today. मैं परेशानी में हूँ, आई एम इन ट्रबल। मैं परेशानी में हूँ, आई एम इन ट्रबल। तुम क्या ढूंढ रहे हो? What are you looking for. तुम क्या ढूंढ रहे हो? What are you looking for. मुझे वहां पहुंचा दो, गेट मी देयर। मुझे वहां पहुंचा दो, गेट मी देयर। कितना कमा लेते हो? How much do you earn. कितना कमा लेते हो? How much do you earn. उससे माफी मांगो, अपोलोजाइज टू हिम।
उससे माफ़ी मांगो अपोलोजाइज टू हिम या आप कह सकते हैं से सॉरी टू हिम ठीक है? अपोलोजाइज का मतलब भी होता है माफ़ी मांगना सॉरी कहने का मतलब तो होता ही है माफ़ी मांगना तो आप दोनों में से जो आपको याद रहे आप उसका इस्तेमाल करें। या तो आप इस्तेमाल कर सकते हैं अपोलोजाइज टू हिम जो कि एक काफ़ी भारी शब्द है याद रखने के लिए, वैसे आप याद रखेंगे तो लैंग्वेज काफ़ी स्टैंडर्ड हो जाएगी। या तो अगर आपको याद न रहे, फिर भी आपको अंग्रेज़ी में बोलना है तो आप बोलिए से सॉरी टू हिम बहुत ही आसान है और आपको एकदम से याद रहेगा, ठीक है? तो इसको ये इस्तेमाल करिएगा। गुदगुदी मत करो तो गुदगुदी के लिए हमारे पास अंग्रेज़ी में शब्द शब्द है टिकल। क्या शब्द है? टिकल। गुदगुदी मत करो डू नॉट टिकल. गुदगुदी मत करो डू नॉट टिकल. मुझसे वादा करो, वादा के लिए भाई शब्द तो पता ही होगा, प्रॉमिस, है ना? वादा यानी कि प्रॉमिस, मुझसे वादा करो, प्रॉमिस मी। मुझसे वादा करो, प्रॉमिस मी। समय बीत चुका है, द टाइम हैज़ पास्ड. समय बीत चुका है, द टाइम हैज़ पास्ड. बहुत देर हो चुकी है, इट इज़ टू लेट. बहुत देर हो चुकी है, इट इज़ टू लेट. मुझे ऐसा नहीं लगता, आई डोंट फील सो. मुझे ऐसा नहीं लगता, आई डोंट फील सो. आपकी बात हुई, did you have a talk. आपकी बात हुई, did you have a talk. मेरी किस्मत खराब है, आई हैव बैड लक. मेरी किस्मत खराब है, आई हैव बैड लक. आपने क्या कहा, what did what did you say. आपने क्या कहा, व्हाट डिड यू से. आराम से रहो, बी कंफर्टेबल। अब कंफर्टेबल शब्द का मतलब ही है कि आराम से रहना है ना, मतलब बिल्कुल ही आराम से है। आराम से रहो, बी कंफर्टेबल। मुझे जाने दो, लेट मी गो। मुझे जाने दो, लेट मी गो। तुम्हें क्या लगता है, व्हाट डू यू थिंक. तुम्हें क्या लगता है, what do you think. Lift काम नहीं कर रही है, the lift is not working. Lift काम नहीं कर रही है, the lift is not working. मैंने यहाँ पे लिफ्ट का एग्जाम्पल लिया है, आप चाहे तो यहाँ पर लिफ्ट के जगह पे जो भी चीज काम नहीं कर रही है आप वहाँ पर उसको लिख सकते हैं। जैसे फ्रिज काम नहीं कर रहा है, the fridge is not working. Washing machine काम नहीं कर रहा है, the washing machine is not working. Mixer काम नहीं कर रहा है, the mixer is not working. Bulb काम नहीं कर रहा है, the bulb is not working. Basically वो चीज खराब हो चुकी है, आपको ये मैसेज कन्वे करना है कि वो काम नहीं कर रहा है, खराब हो गया तभी काम नहीं कर रहा है। सो, यहाँ पे लिफ्ट के जगह पे आप किसी भी अप्लायंस को डाल करके बोल सकते हैं, ठीक है। लाइट कब आएगी, when will light come. Light कब आएगी, when will light come. Light चली गई है, the light has gone off. Light चली गई है, the light has gone off.
मुझे उल्टी जैसा महसूस हो रहा है। I feel like vomiting उल्टी के लिए एक शब्द है हमारे पास अंग्रेज़ी में दैट इज़ वॉमिटिंग वॉमिट या वॉमिटिंग मतलब जब महसूस हो रहा हो तो तब वॉमिटिंग का इस्तेमाल करेंगे डिपेंडिंग ऑन कि आप किस वाक्य में इस्तेमाल कर रहे हैं। मुझे उल्टी जैसा महसूस हो रहा है आई फील लाइक वॉमिटिंग उसे पैसे चाहिए ही नीड्स मनी उसे पैसे चाहिए ही नीड्स मनी मैं तुम्हारे पक्ष में हूँ I am on your side मैं तुम्हारे पक्ष में हूँ I am on your side मैं आपके साथ हूँ I am with you आप दोनों में से कोई भी वाक्य इस्तेमाल कर सकते हैं। बेसिकली आप क्या कन्वे कर रहे हैं? कि आप सामने वाले के साथ हैं। सो, मैं तुम्हारे पक्ष में हूँ तो आप इस्तेमाल करें I am on your side मैं आपके साथ हूँ I am with you दोनों में से कोई भी शब्द आप इस्तेमाल कोई भी वाक्य इस्तेमाल कर सकते हैं। वह यहाँ काम करता है ही वर्क्स here वह यहाँ काम करता है ही वर्क्स here मुझे उनसे मिलना है I have to meet him मुझे उनसे मिलना है I have to meet him बढ़ते हैं आगे। क्या आपने उसे देखा? Did you see him क्या आपने उसे देखा? Did you see him उसकी दाढ़ी सफ़ेद है। His beard is white उसकी दाढ़ी सफ़ेद है। His beard is white वह एक बूढ़ा आदमी है। He is an old man वह एक बूढ़ा आदमी है। He is an old man मैं जा रहा हूँ। I am going मैं जा रहा हूँ। I am going तुम इसे भूल जाओगे। You will forget it तुम इसे भूल जाओगे। You will forget it यहाँ किस लिए आए? What brings you here यहाँ किस लिए आए? What brings you here बढ़ते हैं आगे। वह आपसे बात करेगी। She will talk to you वह आपसे बात करेगी। She will talk to you कृपया मुझे जाने दीजिए। Please let me go कृपया मुझे जाने दीजिए। Please let me go तुम्हारा गुस्सा जायज़ है। जायज़ मतलब मतलब जो सही है बेसिकली है ना? So your anger is justified जब भी आपको कोई चीज़ लगे सही है मतलब सही चीज़ हो रही है तो आप इस शब्द का इस्तेमाल कर सकते हैं। तुम्हारा गुस्सा जायज़ है your anger is justified वो बहुत चालाक है। He is very clever वो बहुत चालाक है। He is very clever मेरे रास्ते से हट जाओ। Move out of my way मेरे रास्ते से हट जाओ। Move out of my way क्या इस्तेमाल करेंगे? मतलब वे मतलब रास्ता। सो ही मेरे रास्ते से हट जाओ। Move out of my way इसका इस्तेमाल करेंगे। सौ बात की एक बात। To cut a long story short क्या इस्तेमाल किया हमने? सौ बात की एक बात। अब यहाँ पे भी आपको दिख रहा होगा कि हमने क्या किया? वर्ड टू वर्ड अनुवाद नहीं किया हमने। वर्ड टू वर्ड अनुवाद किया क्या? वर्ड टू वर्ड हमने अनुवाद नहीं किया। बेसिकली हमने एसेंस को बताया। अब सौ बात की एक बात, अगर इसका आप मीनिंग ध्यान से सोचे तो क्या है इसकी मीनिंग? कि बहुत सारी बातें ना करके एक बात, मतलब सारा को समराइज करके एक बात। तो इसीलिए अंग्रेजी में इस्तेमाल हुआ to cut a long story short, मतलब लंबी कथा सुनाने से बेटर है सीधे मुद्दे पे आ जाते हैं और बता देते हैं, मतलब सौ बात की एक बात, to cut a long story short. मैंने देखा है कि आई हैव ऑब्जर्व्ड दैट, मैंने देखा है कि आई हैव ऑब्जर्व्ड दैट, मुझे चैन से जीने दो, लेट मी लिव पीसफुली। चैन से जीना, आराम से जीना, शांति से जीना, पीसफुली। पीस मतलब चैन, अमन, शांति, है ना। मुझे चैन से जीने दो, लेट मी लिव पीसफुली। क्या तुम व्यस्त हो? आर यू बिजी? क्या तुम व्यस्त हो? आर यू बिजी? मेरा मन बेचैन है, माय माइंड इज रेस्टलेस। मेरा मन बेचैन है, माय माइंड इज रेस्टलेस। उससे माफी मांगो, अपोलोजाइज टू हिम। उससे माफी मांगो, अपोलोजाइज टू हिम। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं आगे। मुझे जवाब चाहिए, आई नीड एन आंसर। मुझे जवाब चाहिए, आई नीड एन आंसर। तुम्हारी तबीयत ठीक है ना? आर यू फीलिंग वेल? तुम्हारी तबीयत ठीक है ना? Are you feeling well? So yes guys, ये थी आज की क्लास। उम्मीद है क्लास आपको समझ आ गई होगी, आपकी बढ़िया से प्रैक्टिस हो गई होगी। पढ़ते पढ़ते के बीच में प्रैक्टिस करना जो है ना बेहद ज़रूरी हो जाता है, और मैं आपके लिए चुन करके ऐसे वाक्य लेकर के आती हूँ जो हमारी आम जिंदगी में आराम से इस्तेमाल होते हैं, फिट बैठ जाते हैं। तो भाई इन वाक्यों का इस्तेमाल करके आप आराम से प्रैक्टिस कर अपनी चला सकते हैं और प्रैक्टिस कर सकते हैं, और बढ़िया से अंग्रेजी तो आप बोलेंगे ही बोलेंगे ना। सो यस गाइस, क्लास पसंद आई है, क्लास को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, अपनी सारे सोशल मीडिया हैंडल्स पर आप क्लासेस को शेयर कर सकते हैं ताकि और भी लोगों तक जिनको ज़रूरत है उन तक ये क्लासेस पहुंचे। तो डू शेयर क्लासेस, और चैनल नहीं सब्सक्राइब किया है तो जल्दी से कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन जरूर दबा लीजिएगा। इसके साथ ही आप टेलीग्राम पर हमारे साथ जुड़ सकते हैं ताकि हमारी फ्री कोर्सेज की एक्सेस आपको वहां पे मिल सके, हमारी ई बुक्स के बारे में आपको पता चल सके, हमारी पेड कोर्सेज के बारे में, फ्री कोर्सेज के बारे में आपको पता चल सके, आप पता कर पाएं और उनसे जुड़ पाएं। जैसे कि बेसिक प्लस स्पोकन इंग्लिश, ये एक फ्री कोर्स है और इसकी ई बुक भी अवेलेबल है, तो इसके लिए आप टेलीग्राम पर आ सकते हैं। मिनी स्पोकन इंग्लिश कोर्स और इसकी ई बुक के लिए भी आप टेलीग्राम पर आ जाइए। ये तीनों किताबें कब आ रही हैं, आपको कैसे मिल सकती हैं, इसकी जानकारी भी आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी। हमारे किसी भी कोर्स, चाहे प्रीमियम स्पोकन इंग्लिश की कोर्स हो, बेसिक इंग्लिश ग्रामर की कोर्स हो, बेसिक इंग्लिश ग्रामर छोटे बच्चों के लिए वाली कोर्स हो, या स्कूल जाने वाले बच्चों के लिए कोई कोर्स हो, मतलब जिसमें राइटिंग सेक्शन भी उनको कराया जाता है, साथ ही साथ कराया जाता है आपका ग्रामर पोर्शन भी, तो इसके लिए भी, और अगर ऐसे किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हो जिसमें अंग्रेजी पूछी जाती है, तो ये कोर्स आप ही के लिए है। आपका पूरा सिलेबस कवर कराया जाता है, reading comprehension, vocabulary, high end vocabulary, basic advance grammar, सारी चीज़ें, लेटेस्ट पैटर्न के क्वेश्चन, सब चीज़ें कराई जाती हैं। तो इसकी जानकारी भी आपको जो है टेलीग्राम पर मिल जाएगी, तो do join us on Telegram daily updates के लिए। और जब भी आप मैसेज करें तो उससे लगभग 12 से 48 घंटों का वक्त लग जाता है, डिपेंडिंग कि वर्किंग डे है या नहीं। वर्किंग डे नहीं होता है तो उस दिन तो ऑफ होता है, तो हमारी टीम को फिर भी और मतलब टाइम लग जाता है to get back to you. So कृपया प्रतीक्षा करें, और अगर मैसेज कर दिया है तो जैसा कि मैं हमेशा बोलती हूँ, निश्चिंत हो जाइए, आपको रिप्लाई ज़रूर ज़रूर मिलेगा। क्लियर हो गई बात? So yes guys, that's it for today. Thank you so much for watching. Be with Be Banker, empowering lives through knowledge. Thank you.